Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। Islamabad में मंदिर बनने का ख्वाब एक ऐसा ख्वाब है पाकिस्तान में बसने वाले हिंदुओं को, जो चाहते हैं कि पाकिस्तान के कैपिटल सिटी Islamabad में मंदिर बने। लेकिन पाकिस्तान के हिंदू हों, सिख हों, क्रिश्चियंस हों और अहमदी हों और दूसरी एथनिक कम्युनिटीज़ हों, उनके कैसे कैसे ख्वाब अब तक चकनाचूर नहीं हुए। हम आशा तो यही करते हैं कि पाकिस्तान के कैपिटल Islamabad में मंदिर बने, क्योंकि पाकिस्तान में जब से पाकिस्तान बना है सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों मंदिर, गुरुद्वारे, गिरजाघर टूट चुके हैं। जब मैं हज़ारों मंदिरों और गुरुद्वारों की बात करता हूँ तो सोशल मीडिया पर कई लोग आकर मुझसे भिड़ते हैं और कहते हैं कि बताइए कहाँ कहाँ मंदिर टूटे हैं पाकिस्तान में, आप गलत कहते हैं। राम के शहर लाहौर और कसूर और लॉर्ड राम की धरती पाकिस्तान और बाबा गुरु नानक की धरती पाकिस्तान में गली गली में मंदिर और गुरुद्वारे हुआ करते थे पार्टीशन से पहले। मैंने अपने बचपन में खुद अपनी आंखों में लाहौर और कसूर की गलियों में मंदिरों के आसार देखे हैं और अब तो वो आसार भी नहीं रहे। वो जो छोटे छोटे मंदिर जैसे छोटी छोटी मस्जिदें होती हैं, जहाँ कहीं भी कम्युनिटीज़ रहती हैं, तो वो अपनी इबादत गाहें बनाती हैं। तो वो धरती पंजाब हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो और खैबर पख्तूनख्वा हो, ये सारी की सारी धरती हमारे पुरखों यानी हिंदू सिविलाइजेशन के लोगों की थी, जो मेरे भी पुरख थे, तमाम पाकिस्तानियों के भी पुरख थे और हम सब के पुरख थे। अब हम मानने को तैयार नहीं कि हमारे पुरख हिंदू थे, तो हम मंदिरों को कैसे मानेंगे, हम गुरुद्वारों को कैसे मानेंगे।
बहरहाल एक ऐसी ही फिर सूरत हाल पर या दो राहे पर पाकिस्तान के हिंदू खड़े हैं, जब वो Islamabad में एक मंदिर देखने का ख्वाब देख रहे हैं और मंदिर की कुछ तामीर भी शुरू हुई, लेकिन उस तामीर को अभी रोक दिया गया। और देखिए किस तरह मुख्तलिफ गिरोह जा रहे हैं उस साइट पर और धमकियां दे रहे हैं। एक ऐसे ही वीडियो क्लिप के हम कुछ टुकड़े आपके साथ शेयर करते हैं, पहले उसका एक टुकड़ा देखिए।
सारे मुसलमान हम लड़ाई से भी नहीं डरते।
ये तो नहीं होगा। हाँ नहीं मुसलमान का काम ही ये है लड़ना है लड़ना है ना मरना तो है ना मरना तो हर हाल में है।
इंशाअल्लाह लड़ना है इंशाअल्लाह हम लड़ेंगे। हाँ। हाँ।
अल्हम्दुलिल्लाह मौत हर हाल में आनी है और तैयार है मौत के लिए हर वक्त। ये तो नहीं होगा।
सारे मुसलमान हम लड़ाई से भी नहीं डरते।
हाँ नहीं मुसलमान का काम ही ये है लड़ना है लड़ना है ना मरना तो है ना मरना तो हर हाल में है।
इंशाअल्लाह लड़ना है इंशाअल्लाह हम लड़ेंगे। हाँ। हाँ।
अल्हम्दुलिल्लाह मौत हर हाल में आनी है और तैयार है मौत के लिए हर वक्त।
तो मंदिर की तामीर शुरू हुई और उस पर जैसा कि आपने इस मुख्तसर वीडियो क्लिप में देखा, कुछ पहरे के लिए दो तीन पुलिस के लोग भी खड़े हैं, मगर लोगों का एक जमघटा पहुंचता है और वो कहते हैं कि हम यहाँ पर मंदिर नहीं बनने देंगे, मुसलमानों का तो काम ही लड़ना है, हम लड़ने से नहीं डरते। ये वो मैसेज दे रहे हैं वहाँ पर मंदिर बनने के ख्वाब को चकनाचूर करने वाले लोग। और इसी वीडियो क्लिप से दूसरा एक टुकड़ा देखिए, उसमें क्या वो बात कहते हैं।
बचाना है।
बना रखा है जी खत्म कर दें।
आपकी ड्यूटी है मंदिर को बचाना है। हमारी ड्यूटी क्या है? पाकिस्तान को बचाना है। इन काफिर हुकूमतों से बचाना है हमने।
हम तो रूह इस्लाम के मुताबिक चलना चाहते बस।
हमने तो इस्लाम की हिफाजत करनी है सीधी बात है।
हमने हमने इमरान खान को वोट दिया था कि कुछ तब्दीली।
हम नहीं डरते किसी से भी। हमने यहाँ पर मंदिर नहीं बनने देना। ये नहीं करने देंगे।
इंशाअल्लाह नहीं करने।
ये जुल्म नहीं करने देंगे। ये ये नहीं करने देते हम इंशाअल्लाह।
तो जमघटे के लोग पुलिस वालों से कहते हैं कि आपका काम है मंदिर की साइट की हिफाजत करना और हमारा काम है पाकिस्तान को बचाना। वो ये कहते हैं कि हम काफिर हुकूमतों के इस ख्वाब को पूरा नहीं होने देंगे। अब मैं कई बार अपने शोज़ में कह चुका हूँ कि वर्ड काफिर से मुझे वैसे ही बहुत ज़्यादा एतराज़ है। ये एक बहुत ही इंसल्टिंग वर्ड है, हेटफुल वर्ड है, इसको तो वैसे ही डिक्शनरी से निकाल देना चाहिए और जो भी इसको इस्तेमाल करे दुनिया भर में उसको हेट क्राइम में चार्ज करना चाहिए। मगर ये तो मेरी ख्वाहिश है, मेरी तमन्ना है, लेकिन वहाँ पर जो ग्राउंड पर मौजूद लोग हैं वो तो धड़ल्ले से इस टर्मिनोलॉजी को इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं कि हमारा फ़र्ज़ है पाकिस्तान की हिफाजत करना। यानी पाकिस्तान की हिफाजत इस बात पर है कि मंदिर ना बने पाकिस्तान के कैपिटल Islamabad में।
ये है उनका मैसेज। सिर्फ ये बात पाकिस्तान में रहने वाले जो मुसलमान हैं उनका ही ये ख्वाब नहीं है, उनका ही ये मसला नहीं है कि मंदिर ना बने, बल्कि कनाडा से भी जो पाकिस्तानी अब कैनेडियन बन गए रह रहे हैं वो भी वहाँ पे गए हुए हैं और वो भी इस जमघटे में शामिल हैं और वो भी कहते हैं कि हमारी एक वर्ल्ड वाइड मुहिम होगी कि मंदिर ना बने। अब देखिए एक कैनेडियन पाकिस्तानी वहाँ पर क्या कहते हैं।
मेरा ग्रुप पूरी दुनिया का है, क्योंकि मैं कनाडा में ही रहता हूँ, उधर ही।
इंशाअल्लाह ये पूरी दुनिया को हम दिखाएंगे।
आपको बचाना है, खत्म कर दें। आपकी ड्यूटी है मंदिर को बचाना है, हमारी ड्यूटी क्या है? पाकिस्तान को बचाना है। इन काफिर हुकूमतों से
इस्लाम के मुताबिक चलना
हमने तो इस्लाम की हिफाजत करनी है, सीधी बात है। हम नहीं डरते किसी से भी।
हमने
हमने यहाँ पर मंदिर नहीं बनने देना।
कुछ तब्दीली।
तो कनाडा से पाकिस्तानी कैनेडियन या कैनेडियन पाकिस्तानी वहाँ पर इसलिए जाते हैं क्या कि मंदिर की तामीर को रोक सकें? क्या कैनेडियन हुकूमत इस बात पे कोई एक्शन लेगी? पाकिस्तानी हुकूमत तो इस बात पे कोई एक्शन नहीं लेगी, ये तो हमें पता है। लेकिन ये जो माइंडसेट है, ये जो मेंटालिटी है, ये कनाडा में, अमेरिका में, यूरोप में काफ़ी पाई जाती है। बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स पर ये डिस्कशन हो रही है, पाकिस्तानी व्हाट्सएप ग्रुप पर, कि इस मंदिर को तमीर होने से कैसे रोका जा सकता है, इसकी कैसे कंडेमनेशन कोट अनकोट वो ये कह रहे हैं करनी चाहिए। एक ऐसे ही पाकिस्तानी व्हाट्सएप के ग्रुप में जो अमेरिका में बेस है, बहुत सारी पोस्ट है, मैं सिर्फ नमूने के तौर पर एक पोस्ट आपके साथ शेयर करता हूँ जो उर्दू में लिखी हुई है और मैं पढ़ के सुनाता हूँ। जमहूरिया पाकिस्तान में बुतों को रखने के और पूजने के लिए जगह भी दे रहे हैं और फंड भी दे रहे हैं। इन हिंदुओं ने अगर अपनी इबादत गाहें बनानी है तो ख़ुद अपने फ़ंड से तमीर करें, लेकिन हम मुसलमानों के फ़ंड से नहीं, वो भी किसी और जगह, Islamabad जैसे हसास शहर में नहीं। ये है वो माइंडसेट। अमेरिका में बैठे हुए ये अमेरिकन पाकिस्तानी लिख रहे हैं। और ऐसे कोई एक पोस्ट नहीं, मैं आपको दर्जनों पोस्ट दिखा सकता हूं, लेकिन ये एक नमूने के तौर पर आपको पोस्ट दिखाई है। इसी तरह वो पाकिस्तानी कैनेडियन या कैनेडियन पाकिस्तानी, चूँकि वो अगर कैनेडियन अपने आप को पहले माने तो कभी ये बात ना करें पाकिस्तान में जाके कि हम कनाडा में रहते हैं और मंदिर को नहीं बनने देंगे, चूँकि ये कनाडा की स्पिरिट नहीं है, ये कनाडा के लॉ में नहीं है, मगर वो ये काम पाकिस्तान में जाकर कर रहे हैं। इसलिए पाकिस्तानी कैनेडियन ही हैं, और अगर मैं ज़्यादा सख्त कहूँ तो वो शायद कैनेडियन भी नहीं है, पाकिस्तानी ही है, कैनेडियन सिर्फ पासपोर्ट लेने की हद तक है। ये है वहाँ पे सूरत हाल।
जब मंदिर बनना शुरू हुआ, इसकी मुखालफत वहाँ की मजहबी जमातों और बहुत सारे ग्रोहों ने की। तो मंदिर तोड़ने की जो इब्तदा की, चंद रोज़ पहले ही एक नौजवान जाता है और मंदिर तोड़ने की इब्तदा करता है। उसका वीडियो क्लिप भी वायरल हुआ Twitter पे, सोशल मीडिया पे। मैं यहाँ पर एक बार फिर आपको दिखाता हूँ।
रहे ये मंदिर बना रहे, ये मंदिर बना रहे, ये मंदिर, इस मंदिर की ऐसी की तैसी, इस मंदिर की ऐसी की तैसी, ये मंदिर बना रहे, ये हमारे पाकिस्तान में बुत बना रहे, इन बुतों की ऐसी की तैसी, ये बुत बना रहे, ये बुत बना रहे, ये बुत बना रहे, ये बुत बना रहे।
तो एक अकेला नौजवान जाकर मंदिर को तोड़ने की जितनी वो फाउंडेशन अभी रखी गई थी, इब्तदा करता है और उसको रोकने के लिए वहाँ पे कोई नहीं। और ये वो ख्वाब है जो पाकिस्तान में बसने वाले हिंदुओं का, जो एक मासूम सा ख्वाब भी पूरा नहीं हो रहा। वैसे तो उनके किसी ख्वाब को भी पूरा करने की वहाँ पर कोई फ़ज़ा नहीं है। हर रोज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक तीन हिंदू बच्चियाँ जो हैं, हिंदू और सिख बच्चियाँ, वो कन्वर्ट होती हैं, फोर्सफुली उनकी मैरिज की जाती है। ये तो रिपोर्ट्स के मुताबिक है और जो रिपोर्ट्स में नहीं है उसकी क्या खबर है, वो कितनी बड़ी तादाद है, वो एक अपनी जगह पर बहस है। लेकिन मंदिर की जो अभी फाउंडेशन ही रखी गई थी उसको किस तरह एक नौजवान तोड़ता है। पीछे मैंने आपको कुछ वीडियो क्लिप्स दिखाई कि किस तरह लोग वहाँ पे जाके कहते हैं कि मुसलमान का काम लड़ना है, वो मंदिर नहीं बनने देंगे, पाकिस्तान की हिफाजत करेंगे। यानी मंदिर ना बनना पाकिस्तान की हिफाजत है। और फिर अजान देते हैं लोग वहाँ पे जाके और वो कहते हैं कि इस जगह पे हम अजान दे रहे हैं, यानी मंदिर तो यहाँ पे बन ही नहीं सकेगा। अब अजान की भी वो झलकी ज़रा देख लीजिए।
हय्या अलस्सलाह, हय्या अलस्सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह।
बात सिर्फ अजान देने की नहीं, बात सिर्फ उस मेंटालिटी की नहीं जो इवन पाकिस्तानी कनाडा, अमेरिका, यूरोप में बसते हैं, वो मंदिर के ख़िलाफ़ जिस तरह की ज़ुबान बरत रहे हैं सोशल मीडिया पर। पाकिस्तान के मासूम नन्हे बच्चों को क्या सिखाया जा रहा है। और ये वीडियो जो मैं आपसे शेयर करूंगा, आप में से बहुत सौ ने ऑलरेडी इसको सोशल मीडिया पर वायरल होते हुए देख लिया होगा, लेकिन मैं अपनी बात के साथ बात जोड़ते हुए वो वीडियो फिर आपको दिखाऊंगा। लेकिन उसके साथ ये मैं कमेंट्री भी करूंगा कि किस फ़ख्र के साथ एक बाप अपने दो नन्हे नन्हे बच्चों को हेट्रेड और इंटॉलरेंस सिखाता है। सिर्फ हेट्रेड और इंटॉलरेंस ही नहीं, बल्कि मार देने की जैसे वो तलकीन कर रहा है, उनको सबक दे रहा है कि हर हिंदू को चुन चुन के मार दिया जाए। कितने दुख की बात है। ये वीडियो क्लिप पूरी दुनिया के मीडिया पर वायरल है, पूरी दुनिया इसकी मजम्मत कर रही है, लेकिन पाकिस्तान इस तरह के माइंडसेट को कैसे काबू में करेगा, ये खुद पाकिस्तान के लिए एक चैलेंज है, चूँकि यही काम अब तक पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इस माइंडसेट की बढ़ोतरी के लिए किया है, जहाद फ़ी सबील अल्लाह के नाम से। मैं आगे कुछ कमेंट्री करूंगा, लेकिन इससे पहले आपको चाहता हूं मैं वो वीडियो मेरे इस शो में भी देखें जो अगरचे आपने देखी होगी।
तो ये मेरा बेटा कोई पैगाम देना चाहता है, ये ज़रा सुन लें।
खान साहब, अगर Islamabad में मंदिर बना तो ये याद रखना, मैं उन हिंदुओं तो चुन चुन के मारूंगा। समझ गए? अल्लाह हाफिज। ये क्या बोल रहा है?
हाँ हाँ ना, देख लो जी, ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਭਾਈ।
ये है वो माइंडसेट अब पाकिस्तान की नई नस्ल का, सिर्फ पाकिस्तान की नई नस्ल का नहीं, पाकिस्तान जब से बना है उस नस्ल से लेकर अब तक का। इमरान खान के नाम उस बच्चे ने कहा कि खान साहब सुन लो, ये मंदिर नहीं बनेगा, अगर बना तो मैं चुन चुन के हिंदुओं को मारूंगा। ये वो शायद तीन साल या चार साल का बच्चा कह रहा है।
और खान साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, जिनको भारत के हवाले से लेक्चर देने का Twitter अकाउंट पे अपनी तकरीरों में सुबह शाम वो एक तरह से जज्बा तारी रहता है, और जिन्होंने अभी पिछले दिनों ही अपनी पार्लियामेंट के अंदर उसामा बिन लादेन को शहीद कहा था। ये है वो जज्बा खान साहब का। और अब खान साहब साथ साथ दुनिया को ये भी एक आई वॉश देना चाहते हैं कि हम बहुत टॉलरेंट हैं, हम बहुत ज़्यादा जो माइनॉरिटीज़ हैं कोट अनकोट उनको अपने अंदर समोना चाहते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि चाहे वो ननकाना साहब की ग्रंथी की बेटी की फोर्स्ड शादी और फोर्स्ड कन्वर्जन का मामला हो, वो अभी तक हल नहीं हुआ। और हर रोज़ तीन हिंदू और सिख बच्चियां इस अलमिये से गुजरती हैं कि उनकी फोर्स कन्वर्जन्स हों, उनकी फोर्स मैरिजेस हों, और ये रिपोर्ट्स बताती हैं, और रिपोर्ट्स के अलावा तो शायद नंबर अनकाउंटेड है। और वो अपना सिर्फ एक इमेज बेहतर बनाने की खातिर Islamabad के इस मंदिर को शायद बनाने के लिए ग्रीन सिग्नल भी देते हैं या उनकी सरकार देती है, लेकिन सिर्फ आई वॉश के लिए। दर हकीकत ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं वो आप इन वीडियो क्लिप से इनसे अंदाज़ा कर सकते हैं। अब पाकिस्तान में बसने वाले जो हिंदू हैं, जो पैट्रियाटिक भी हैं पाकिस्तान के लिए, वो बार बार मिस्टर जिन्ना की वो कोटेशंस देते हैं जिसमें मिस्टर जिन्ना ने कहा था कि you are free to go to your mandirs, your mosque, your religious places. खैर, वो भी जिन्ना साहब का एक आई वॉश था। अगर आई वॉश नहीं था तो फिर टू नेशन की बेस पर कंट्री बनाने का कोई तुक नहीं बनता था। लेकिन चलिए, वो जिन्ना साहब ने अपने पॉलिटिकल डिसीजंस किए, जो हुआ वो हुआ, लेकिन वो सारे का सारा सफ़र अभी तक वैसे का वैसा चल रहा है कि टू नेशंस हैं, हम मंदिर नहीं बनने देंगे, हम इस्लाम की हिफाजत करेंगे, हम पाकिस्तान की हिफाजत करेंगे, वो तभी मुमकिन है कि मंदिर ना बने। ये खुला मैसेज है उस छोटे बच्चे से लेकर कनाडा से गए हुए पाकिस्तानी का, अमेरिका में रहने वाले पाकिस्तानियों का। लेकिन पाकिस्तान में बसने वाले जो हिंदू हैं, जो अब वहाँ पे रहते हैं, वो कहाँ जाएं?
वो अपना पैट्रियटिज्म भी दिखाते हैं। उनको पाकिस्तान से एक पाकिस्तानी से ज़्यादा, मुसलमान पाकिस्तानी से ज़्यादा अपनी वफ़ादारियाँ साबित करना होती हैं। उनकी मजबूरियाँ हम समझते हैं। वो बेचारे बार बार बताते हैं कि हमारा भारत से कोई तल्लुक नहीं, संबंध नहीं, वो वहाँ रहना चाहते हैं। एक ऐसे ही पाकिस्तानी हिंदू कपिल देव जो Twitter पे, सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, एक्टिविस्ट हैं, वो अपने Twitter हैंडल पे, सोशल मीडिया अकाउंट्स पे इस दुख का इजहार भी बार बार करते रहते हैं कि बहुत मुश्किल है पाकिस्तान में बसने वाले हिंदुओं के लिए। क्या उनके लिए एक मुश्किल फ़ैसला था उनके आबाओ अजदाद के लिए, उनके पुरखों के लिए कि उन्होंने पाकिस्तान रहने का फ़ैसला किया। लेकिन फिर उन वो ये भी हौसला देते हैं कि हमारे साथ कुछ प्रोग्रेसिव मुसलमान भी हैं जो हमारे हक़ में बोलते हैं। वो सोशल मीडिया पे इस मंदिर के हवाले से ये सारी बातें करते रहे जो मैं आज आपसे कर रहा हूँ, लेकिन उनको फिर उम्मीद की भी किरण नज़र आती है। उनको एक ऐसी ही उम्मीद की किरण फिर अभी रिसेंटली नज़र आई जब उन्होंने अपने सोशल मीडिया के अकाउंट्स पर, ख़ास तौर पर Twitter पर जब कुछ तस्वीरें लगाई उन प्रोग्रेसिव मुसलमानों की जो उनकी हमायत के लिए बाहर आए। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मिस्टर कपिल देव कहते हैं कि Pakistan has once again given us a hope that we won't be left alone and ignored. Today, mainstream political parties rallied behind minorities in National Assembly and progressive citizens of Pakistan staged a protest demanding temple in the town. तो वो अब ये उम्मीद आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि अब कुछ दर्जन लोग आ गए हैं उनकी हमायत के लिए, सैकड़ों आ जाएंगे, वो भी प्रोटेस्ट करना शुरू कर रहे हैं कि मंदिर यहाँ पे बने। तो उनको उम्मीद है कि एक बार फिर शायद मंदिर बन जाए और उसके साथ साथ उनको ये भी उम्मीद है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उनके हक़ में आवाज़ उठाई है। लेकिन अल जज़ीरा जो बहुत ही ज़्यादा प्रो इस्लामिस्ट टीवी चैनल भी है, वो ख़ुद कहता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं उनकी ख़बर में, वो ये कहता है कि Pakistan court dismisses challenges to Hindu temple construction, construction of Hindu place of worship still not assured as government seeks recommendations from religious body. अब खुद अल जजीरा टीवी चैनल का ये कहना है कि ठीक है, पाकिस्तान की एक कोर्ट ने कह दिया कि construction of Hindu temple in Islamabad के ख़िलाफ़ जो पिटीशन है इस्लामिस्टों की कि ये ना वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो, वो हाई कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। बहुत खुश आइंद बात है। वो जो कुछ लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि यहाँ मंदिर बनना चाहिए रिलीजियस फोर्सेस के ख़िलाफ़, वो भी अच्छी बात है। पार्लियामेंट में जो बातचीत हो रही है वो भी अच्छी बात है, मगर इसके साथ साथ गवर्नमेंट का ये भी कहना है कि गवर्नमेंट एश्योर्ड नहीं है कि क्या वाकई ही मंदिर यहाँ पे बन सकेगा, इसके लिए रिलीजियस बॉडी से कंसल्टेशन हो रही है। और वो जो अंदर अंदर पाकिस्तान की रिलीजियस फोर्सेस हैं जो कहती हैं कि यहाँ पे मंदिर बनना पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ है, ये है उनका रवैया। इस सारी सूरत हाल में क्या आई वॉश के लिए गवर्नमेंट मंदिर बनने को फैसिलिटेट कर देगी? चलिए, अगर वहाँ पे मंदिर बन भी गया, हम उसको अप्रिशिएट करेंगे। मैं पर्सनली भी उसको अप्रिशिएट करूँगा कि तमाम मुश्किलात, तमाम माइंड सेट की जो एक ख़ास तरह की लहर चल रही है मजहबी जुनूनियत की, उसके ख़िलाफ़ एक मंदिर बन भी गया, हम उसको अप्रिशिएट करेंगे, ये जानते हुए कि ये भी एक तरह से आई वॉश होगा। लेकिन हम उस आई वॉश को भी एक अच्छे जेस्चर के तौर पर कबूल कर लेंगे। लेकिन क्या ये माइंडसेट जो इस वक्त की इमरान खान की हुकूमत है उसके वज़ीरों का है, उनके वज़ीर मिस्टर अली मोहम्मद तो ख़ास तौर पर जाने जाते हैं इस तरह के बयानात के हवाले से कि वो अहमदियों के ख़िलाफ़ इस तरह के बयानात Twitter अकाउंट्स पे खुले आम लगा चुके हैं कि वो काबिल कत्ल हैं, वाजिबुल कत्ल हैं। ये अफसोसनाक जो रवैया और माइंडसेट है इस वक्त की पीटीआई की हुकूमत के मिनिस्टर्स का है, एक मिनिस्टर का नहीं, कई एक के ऐसे बयानात अब तक सामने आ चुके हैं। तो क्या आई वॉश के तौर पर, चलिए आई वॉश के तौर पर ही सही, इमरान खान की हुकूमत इस तरह के मिनिस्टर से बिल्कुल मुख्तलिफ बयानात लेने में कामयाब हो सकेगी? ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन जो माइंडसेट है, जो मेंटालिटी है, वो आपके भी सामने है और वो मेरे भी सामने है। और देखते हैं कि आने वाले दिनों में, महीनों में, सालों में पाकिस्तान की हुकूमत आई वाश के तौर पर ही सही इस तरह के इकदामात करने में कामयाब होती है कि पाकिस्तान में बसने वाले हिंदुओं के इस मासूम ख्वाब को पूरा कर सके।
ये आप भी देखिएगा, ये मैं भी देखेंगे। आज का बिला तकल्लुफ़ तजज़िया Tahir Gora के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया। यूट्यूब पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।